हलो स्टूदेंट्स वी आर गोईंग तो स्टार्ट यूनिट टू अफ चैप्टर टू मैंने जब यूनिट वन शुरू किया था ना चैप्टर टू का तो मैंने एक बात बोली थी तुमको अगर तुमको याद हो कि यूनिट्स का बेस बनेगा वो जो वकाबलरी मैंने यूज करी थी वहाँ पे कम से कम 8 या 10 वकाबलरी हर चैप्टर में तुमको मिल जाएगी यूनिट्स के बारे में बात करते हैं तो एक साथ सारी बात ही अपन नहीं कर सकते हैं तो एक वर्ड तुम्हारे सामने वहां बार बार आया था उसका नाम था market failure if you remember at all so where am I trying to focus I am trying to focus on the fact that if you can control those 8 to 10 vocabularies which is used very frequently in that particular portion they will become your keywords okay और तुम्हारा पूरा का पूरा वो जो portion है तुम चैप्टर बोलो यूनिट बोलो जो बोलना है बोलो तुम्हारा पूरा का पूरा वो वाला पार्ट उसी words के around उसी vocabulary के around revolve करेगा तो तुम्हें थोड़ी सी effort लेनी है और उन सारे 8 या 10 जिते भी vocabulary है उस particular chapter के अंदर उसको control में लेना है because वो तुम्हारे keyword बनेंगे और तुमको उसको underline करना है तुम्हारे marks उस पर ही सारे focus हो जाएंगे जो वन उसको पता चल जाता है कि भई इसको आता है okay because he would not possibly I'm not sure reading everything but as a as a like as a as a subject like expert बोलो जो बोलो जो बोलना है बोलो मैंना उन वर्ट को ढूंडती हूं जब मैं पेपर कभी चेकर कोई बच्चा गर मुझे बोला कि मैं आप मेरा यह चेक कर दो तो मैं पूरा शायद नहीं पढ़ती मैं उन वर्ट को ढूंडती हूं जो मुझे पता कि अगर इस बच्चे को यह आंसर आता है तो वह यह वाले वर्ट जरूर लिखेगा और अगर उसने नहीं लिखा है तो फिर मैं पूरा पढ़ना शुरू करती हूं कि भाई क्यों नहीं लिखा है दाट इस वाइं ट्राइं ट्राइं कि वह वह कैबलरी जो यूनीक है हर चैप्टर के सामने हर यूनिट के अंदर में हर चैप्टर के अंदर में वो तुम थोड़ा महनत करके याद कर लो और वो वर्ट का इस्तेमाल करना अउस्टोस वकाबलरी वाल राइं यू विल ट्वट फूल मांसर्ट है तोड़ी सी बात हमने आर्के फेलियर के बारे में लास्ट वूनिट में भी कर ली तो क्या होता है market failure सबसे पहले उसके बारे में डिसक्स करते हैं क्यूं होता है market failure फिर उसके उपर आएंगे उसके बाद वला जो unit होगा उसमें बात करेंगे rectifications के बारे में this chapter completely focuses on the reasons of market failure market failure क्या होता है and क्या reason होता है उसकी पूरी detailing इस chapter के इस unit के अंदर में करी दी है चलो आगे बढ़ते हूं है तो guys one thing we discussed in the last unit that markets are very very efficient okay if at all it is a perfectly competitive market okay क्या बात कर रहे है हम लोग हम लोग बात कर रहे है कि allocation of resources should be efficient सबसे पहला सवाल दिमाग में आना चाहिए कि मैं आप efficient allocation किसको बोलते हो efficient allocation का मतलब होता है the resources in this world okay the resources available with us are scarce in nature वो limited supply में हमारे पास में available है तो अगर हम if we do not use those scarce resources in an efficient manner then there will be a wastage अगर wastage होगा तो उसको बोला जाएगा sub optimal utilization of the resources and it is not good from the economic and social point of view I am sure you are smart enough to understand what exactly I am trying to mean that means there should be neither over production there should be nor under production there should be optimal production अब क्या होता है इतना estimate तो लगानी सकते उसका रीजन ही है if the markets were competitive perfect enough if the markets were efficient enough कहते हैं कि अगर market perfect competitive होगा तो obvious सी बात है it will be very very natural that the allocation of the resources will be very very efficient but the question the point of discussion is that do we get a perfectly competitive market in this real world no not possible ये बात मैंने लास्ट टॉपिक के अंदर भी डिस्कस करी थी कि क्यों नहीं पर्फेक्टली competitive market possible है possible नहीं है guys and I had told you from my side also कि क्योंकि factors of factors of production equally distributed नहीं है okay तो कैसे possible हो सकता है इस दुनिया में जो factors हैं जो resources हैं वो एक इनसान या कुछ लोगों के कुछ कुछ इंसानों के हाथ के control के अंदर में so how will you be able to achieve that perfect competition it is not possible to do that okay that's what my understanding says okay so if the markets were perfectly competitive then definitely the allocation of resources would have been very very efficient and government को intervene करने की जरूरत नहीं परती but because of various reasons because the prerequisites of a perfectly competitive market is not fulfilled okay and that leads to market failure here market failure means sub optimal utilization of the scarce resources okay that means either you are producing over producing or you are under producing thereby leading to the wastage of the resources the wastage of the resources means markets the market mechanism fails with respect to the allocation of the resources मैं repeat इसलिए करें ताके तुम याद कर लो तुम्हें ज्यादा मेहनत नहीं करने पड़ें ओके यह तो एक बात होगे तुम्हारी दूसरी बात कि मैं किस तरह के फेलियर्स हो सकते हैं तो इसलिए तुम्हे वे पूम्हें सेलिट ये तुम्हें ज्यादा कर बात कि तो के टेमें grow and will कको डीबढक स也是 in क्रव रिड़ीयर्स का ज्यादा होते एन फेलिए और भाइन साइड मार्कथे खेलिर satisfaction होता है demand failure, आपने को यह कैसी चीज प्रोडूस करी, you have produced something which you thought is valuable from the consumer point of view, but actually it was not valuable, okay, that means you did not consider, you did not consider the willingness or the desperation of the consumer towards buying that good, for example, मैं कोई product बनाती हूं, okay, और मैं इस बात पर ध्यान नहीं देती, for example, अगर मैं तुको अपना ही example देते हूं, आपन बाहर का example क्यों दे, for example, कि मैंने एक product बनाया वाई, CA final में उसका नाम है, SFM Express, एक example दे रहे हूं, अब देखना सब्जा करके वाँ पर Google करेंगे शायद, SFM Express is a product which is like, which helps you revise whole of strategic financial management, that is group one, paper two, group one, paper two, and in 25 hours में, okay, तुम पूरा का पूरा SFM revise कर सकते, it is, it has turned out to be a very very beautiful course actually, मैंने महनत बहुत करी थी, and somehow people have appreciated it a lot actually, बच्चों को बहुत पसंद आया, और मैंने इसको free YouTube पे डाल दिया, COVID के समय, because I thought many people would be able to utilize that, okay, तो अब मुझे एक बात बताओ, तुम अगर मैं उस चीज को, अगर मैं उस चीज के पैसे मांगो, तो कोई मुझे देगा क्या, नहीं देगा, नहीं देगा, क्योंकि वो बोलेंगे, जब यह free में available है, तो मैं आपको पैसे क्यों दूँ, okay, दूसरी बात, दूसरी बात, similarly, अगर कोई, जो जो एक्जामपल इन्हों ने बुक में दिया, नहीं वो भी कोट करूंगी, because अगर में वो कोट नहीं करूंगे, और तुम पहली बार जब वो एक्जामपल देखोंगे, तो मैं मज तुमारे स्कोर पर कोई फांटें लगा वर रहता, इसमें पाने निकलता है, okay, so there is a fountain, and if somebody says that इसका तुमको पैसा देना पड़ेगा, will you give that, nobody will give that, why, when I can see that fountain, when I can consume the sight of that particular fountain for free, why should I pay for that, that means, आपने जब फांटेन बनाया, तो आपने लोगों की जो डेस्परेशन है उसको यूस करने की, वो आपने कंसिडर नहीं किया, that means, you have, you have not used or allocated the resources properly, that means, जब मैंने SFM Express को यूटूब पे फ्री में डाला, तो मैंने ये ध्यान नहीं दिया, कि अगर मैं वहां पे डाल दूंगी, तो people would not be desperate enough to pay money, are you getting the point, that means, अगर और तरीके से सुनना है, तो ऐसे सुनो, when you produce something, you have to consider that, आप ऐसे तो कोची बना के नहीं बैठ जाओगे, आपको बनाना पड़ेगा, तो आपको सोचना भी तो पड़ेगा, कि भाई, ये चीज़ कोई खरीदेगा, कि नहीं खरीदेगा, वो बात कर रहे हूं मैं, so when you do not consider the willingness, the desperation of the consumer to buy, कि वो कितना पैसा तुमको से कमा पाओग that is called demand side failure, okay, similarly supply failure भी होता है, कैसे, मालो की एक iron and steel plant है तुमारा, okay, this is a very cliched example, actually, cliched मतलब बात repeat example, मन भी करता है, कुछ अचा example कोट करो, बट कहां भी कोलो तो यह वाल example दिखता है, okay, cliched example है, तो iron and steel plant है तुमारा, and there is a lot of smoke around, तो pollution होता है, तो वो जो product है, iron and steel का जो product बनता है, तो एक cost तो वो हो गया, जो उस iron and steel को बनाने में कुछ भी कोई चीज समझो कि product बनता है उसमें से, okay, उस product का एक cost होगा, तो सिर्फ उस चीज को बनाने में अगर तुम cost consider करते हो, for example, तुमारा raw iron गया होगा, like उसके बाद लेबर गया, तुमारी बिजली, direct cost, indirect cost जो भी atmosphere खराब हो रहा है, वो तुमारा external cost हो गया, वो उसकी price में factor in नहीं होता है, तुम्हारी बात, लेकिन इसका ये मतलब है, नहीं है कि तुम उसको ignore कर सकते हो, because long term में वो तुम्हारे nation के citizens के health को affect करेगा, तो अगर हम उस cost को भी consider करें, अगर हम उस cost को भी consider करें, तो क्या तुम आरन इस्टील इंडस्ट्री में बना रहे हो, उस cost को तुम उपर लेके जाओगे, right, and what will happen, then possibly, possibly, जितना लापर वाही से, you can say, maybe that is the word actually, जितना free mind से, without guilt तुम वो प्रोड्यूस करते जा रहे हो, शायद कहीं न कहीं तुम्हें उसको तुम कंट्रोल में लेया होगे, क इसका cost बढ़ गया, खरीने वाला भी कम खरीदेगा, और बनाने वाला भी कम बनाएगा, because then you are considering total cost, so that is called supply side of failure, so when you fail to consider, as a producer, when you fail to consider, okay, the external cost, or the side effect of your economic activity, while delivering the production activity, that is called supply side failure, okay, यह बातों के बारे में बहुत रिटेल में डिसकस करने चाहरे हो, तुम्हार साथ में, तो basically, दो बाते मैं ने बोली, demand side failure, and supply side failure, when you fail to consider, the real willingness of the consumer, to buy and pay some money, with respect to some economic activity, or some production, or some goods and services, it is called demand side failure, okay, similarly, when you fail to consider, the real cost that is incurred while producing some goods and service, is called supply side failure, okay, so उस case में क्या होगा, miss allocation of resources हो जाएंगे, कई बार तुम देखना पता नहीं, तुम गए हो कि नहीं गए हो, मुझे नहीं पता, तुम सोच के देखो कि उसको lightly लिया गया, that means that chemical which was produced in that Bhopal gas plant, was very very like dangerous, तो क्या बनाने वाले ने, और consume करने वाले ने, and for that government also, could they even consider, अगर consider किया होता, तो जो लाखों लोगों की जान गई, और जो लाखों और सैकड़ों लोग हैंडिकेप हो गए, health issues से खतम हो गए, वो consider कर पाते, तुमको नहीं लगता कि ये भी एक cost था और बहुत बढ़ा cost था, हम उसकी बाते कर रहे हैं, तो ध्यान देना, आगे बढ़ रहे हूं मैं, okay, so in this chapter guys, we are going to discuss what are the reasons of market failure, and in the next chapter onwards, we are going to discuss that what steps government can take to like rectify the market failure by intervening, because अगर सरकार नहीं आएगी, तो लोग क्या होगा कि लोग बनाते रहेंगे, बनाते रहेंगे, to see to the fact that pollution से लोगों की जान भी जाती है, लोगों की तवयत भी खरावती है, nobody would consider that, okay, if left to market mechanism, correct, I hope you understand that, but मैं क्या बोलना चाह रहे हूं तुमको, तो आगे बढ़ती हूं, और थोड़ा सा मैपिं कर लेते हैं, क्या इसमें लिखावा, क्या मॉडूल के हिसाब से चल रहे हैं, मैंने जो बुला, मैंने कोशिस करी कि मॉडूल के ही लैंवज थोड़ा सा यूस करूं, but then it's not possible तुमांगा 100% N से, the general belief is that markets are amazingly competent in organizing the activities of the economy, as they are generally efficient and capable of achieving optimal allocation of resources, however, there are exceptions to this, under certain circumstances, market failure occurs, that is a market fails to allocate resources efficiently and therefore market outcomes become inefficient, market failure means overproduction or underproduction of a particular goods and services leading to less than optimal outcome, we already discussed that, right, perfectly competitive markets can work efficiently but most of the times it is not due to various reasons, there are two aspects of market failures namely demand side and supply side market failures, correct, demand side market failures are set to occur when the demand curves do not take into account the full willingness of the consumer to pay for a product, for example, though we experience the benefit, none of us will be willing to pay to view a wayside fountain because we can view it without paying, that means the resources, those not directly under the direction of the business it is not necessary to get a source that is not necessary, because we don't need to pay for a product because we don't have to pay for the economy, so if we don't be willing toak, if you don't create a source, it's not easy to get money, you don't take into account, once you're not in the way you can send a source by your bank or outside contract and if you have to pay for a डाला होता तो शायद में 2,000 रूपीज, 5,000 रूपीज भी शायद में ले सकते थी, लेकिन अगर अगर मैं 100 रुप्या भी मांगोंगी, तो कोई मुझे नहीं देगा, that means I failed, मुझे ऐसा लगा कि मैं YouTube पे डालूँगे और बात मैं पैसा मांगोंगे मैं, तो मुझे लोग दे प्राइजिंग तर्म्स में देखो कि तो हाँ failure है, supply-side market failures happen when supply curves do not incorporate the full cost of producing the product, for example, a thermal power plant that uses coal may not have to include or pay completely for the cost to the society, तो मैं पता एक बात कि एक ना आगी जाके topic आगा तो दिखा लिखा वाई, externality, इसमें यह बात है बहुत आने वाली है, यानि कि आरे एनने स्टील प्लांट बोलो या कुछ और इस्तर के प्लांट बोलो, जो chemical जिसे, जो side effect create करते हैं, तो जिसको यह side effect होता है न, external तरीके से, इसलिए इसका नाम externality है, जो producer है, वो भी बेर नहीं करता, और जो consumer है, वो भी बेर नहीं करता, बेर कौन करता है, कोई third party बेर करता है, तो वो third party को जो cost incur करना प transaction, okay, it is not born by the immediate producer or the consumer or the immediate parties involved in the transaction, it is born by a third party, okay, so that, that is like, उसको शायद हम यह नहीं कर सकते हैं, what do you say, cost में उसको factor in करना ही बहुत मुश्किल है, तो सरकार क्या कर सकती है, भाई, लाइसेंस के पैसे मा, आपको इस चीज का लेना पड़ेगा यह काम करने के लिए, तो लाइसेंस के पैसे बहुत सारे सरकार मांगेगी, तो अगर सरकार लाइसेंस के बहुत सारे पैसे मांगेगी, तो अल्टिमेटली तुम्हारा वो जो पर उनिट कॉस्ट लाइसेंस का, उसके अंदर ही निकलूड हो जाएगा, तो तुमारा पर उनिट कॉस्ट तुमारा बढ़ जाएगा अगर per unit cost manufacture करने का बढ़ेगा तो ultimately तुम तो consumer को pass on करोगे तो उसकी consumption भी कम हो जाएगी वो बातें कर रहे हैं लोग ओके, I hope you got the point Why do markets fail? तो इन्होंने चार reason दियें guys The pertinent question here is Why do markets fail? तो चार reason दियें सबसे पहला reason इन्होंने दिया है यहां देखना तो Market power या monopoly Monopolization of the resources Number two, externalities यह बहुत important point externalities, यह exam के point of view से भी बहुत important है Third, public goods and fourth is in complete information अभी हम दो पहले focus कर रहे हैं, market power and externalities लंबा चलेगा, ध्यान देना, ओके धिरे-धिरे सुनो Now, market power तुमको हमें कैसे पढ़ना यह chapter पता है कि जैसे market monopoly से क्या होता है और and how monopoly would lead to the market failure यह दिमाग में मत भूला Don't lose track while studying that mudda क्या था Mudda यह था कि market mechanism is incompetent with respect to the allocation of resources What are the reasons of market failure these four So, यह दिमाग में रखना कि इस चीज़े market fail कैसे करता है and किस तरह allocation नहीं हो पाती है वो तो सवाल का जबाब तुमको हर point पे देना पड़ेगा I don't know तुमको मेरी बात साथ वरना तुम खो जाओगे theory के अंदर में इतनी सारी theory है सबसे पहला point ले रही हो market power mapping बाद में करेंगे market power क्या होता है मताँ market power की वजह से मिस अलोकेशन कैसे होता है वो बता रही हो what is market power? market power is control of resources by a single person or a group of people okay so उसे how does it affect you? how does it affect the optimal allocation of the resources if there is a monopolization of some resource in the economy okay on some goods and services what will happen the monopolistic power will try to control the supply and the prices actually okay तुम मैं इसमें क्या दिक्कत है? दिक्कत है इसके अंदर में जो आदमी के पास मोनोपोली होगी ना जो आदमी के पास मोनोपोली होगी वो अपनी मर्जी के हिसाब से pricing को अपने marginal जो normal profit होती है उसे बहुत ऊपर लेके जा सकता है वो कि वो चाहेगा तो वो price otherwise एक perfectly competitive market में नहीं होता अगर तुम perfect competition allow करते हैं market में उस goods or service को ले करके तो price वो नहीं होती उससे नीचे होती मेरे कहने का मतलब है and the output को जान बुच के कम करेगा the output the supply of that particular goods and service would be intentionally reduced and the prices would be increased why is it possible because he has got a monopoly power on the supply of such goods and service so what happens from the social point of view what happens a person has to pay relatively higher price and the society gets a lesser supply of goods and service which otherwise would not have been the case if there was a perfect competition with respect to that particular goods and service in the market समाझ आरही है बात क्या हो रहा है मतलब क्या हुआ की अब एक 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 हो बोटे हो suppose oil की बात करते हैं तुमारा जो कूड होता है if you talk about crude there is a cartel which is called opaque oil producing countries okay so they intentionally control the supply of the crude oil across the world and as per their wish as per their profit margin that they want to make they can twist क्या करेंगे वो लोग supply को कम कर देंगे और प्राइस को बढ़ा देंगे अब oil इतनी एक essential चीज है across the world तुमको पता है पूरी economy के अंदर में world economies की inflation की rate interest की rate सब कुछ crude से drive होता है सब कुछ क्या बिना energy के क्या कर लोगे तुम जिंदेगे के अंदर में तुमारे जितने भी power plants होते हैं जितने भी तुमारी transportation होता है किसी भी तरह का तुम transportation ले लो right from like a scooter to aeroplane everything requires petroleum right जितनी तुमारी industries होती है घर में हम यूद आप यूज LPG यूद आप तुम जो gas यूज करते हो consumption के लिए कुछ भी तुम नहीं हम कुछ भी यूज नहीं कर सकते है बिना petrol बिना crude के हम हमारी life बिल्कुल ऐसे halt पे आजाते है या अफ लेट अभी इन दिनों में crude की जो importance है वो धीरे धीरे कम हो रही है बिकॉस solar energy पे बहुत जादा लोगों का focus जा रहा है and it is one of the most upcoming industry in terms of the business also actually and there is a lot of development on the nuclear side also so that our dependence on the crude with respect to the energy requirement is relatively reduced but yet we are a lot as a world whole of us all the people are dependent on crude but there are only few countries in this world who control these resources okay अगर अगर ये चीज नहीं होते अगर मोनोपोली उनकी नहीं होते तो हमें शायद crude के जो high prices पर लिटर पेट्रोल के डिजल के इतने पे करने पड़ते है वो हमें otherwise नहीं इतने पे करने पड़ते and the resources available जो है नेचर के थरू ओके वो थोड़े जादा efficiently allocate across the world among the citizens of every country I hope you can relate that and because of that the allocation cannot happen properly the way it should be actually so one of the reasons of market mechanism failure is market power or monopoly of few goods and services in the hands of one person or a group of people I hope guys you can understand what I have said number two externalities this is very important this is very important I have said this is my mind I have written it I will explain it around you I will explain it in the externalities this is what I will read market power causes the single producer or a small number of producers to produce and sell less output than would be produced in a competitive market meaning if there is not monopoly and not perfect competition hota to cheese kuchh or hoti allocation of resources would have been more efficient actually market power can cause markets to be inefficient because it keeps price higher and output lower than the outcome of equilibrium of supply and demand how do you think how do you think if you think if you think if you think price is more and supply you think what do you think what do you think is optimal utilization optimal allocation that you think that you think that you should have every person is control and that you can use for example how do you think about it if you think if you think if you think below poverty line you think that you think that you think basically पाते हैं, तो बहुत सारी लोग जब यूज नहीं कर पाते हैं, because of monopolistic situation, उसको भी in efficient allocation ही बोला जाएगा, okay, in extreme cases market would fail to produce goods and services despite the fact that those goods and services are demanded by people like public goods, यह एक बहुत important point है, यह मैंने mention नहीं कहा, तुमको पता ही क्या मतलब हुआ, कि यह भी possible है कि कुछ चीज़े market में available ही नहीं है, जैसे public goods, for example, कोई bridge है, कोई dam है, highway है, यह काम कौन करेगा, इसका कोई market ही नहीं है, okay, so वहाँ पे भी market mechanism fails, अगर market perfect है, तो market को हमारे requirement के हर चीज़ available करानी चाहिए, वो नहीं available अपने पास में, इस विल बी taken care of by, तुम पता है तुम पढ़ क्या रहे हो, तुम आइडिया है, इस बात का कि तुम क्या पढ़ रहे हो, तुम यह पढ़ रहे हो कि भाई, market mechanism पे आप छोड़ दोगे, तो आपको यह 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 चीज़े नहीं मिलेंगी, और अगर मिलेंगी, तो सही दाम पे नहीं मिलेंगी, इसलिए सरकार को आना जरूरी है, अब सब्सक्राइब मैं क्या बहु रहे हूं, तो basically, markets उन चीज़ों को नहीं बनाएगा जिसका market ही नहीं है, for example, park, public welfare, इन चीज़ों के लिए कोई market नहीं है, इन चीज़ों को तुम खरीद नहीं सकते हैं, market में इसका market ही नहीं, missing market है, okay, and that is why we ultimately, basically, we can like, justify the intervention of government in those areas actually, externalities, किसको बोलते हैं, इस पे, I think, we need to discuss, take a deep breath, I hope guys, I am just trying my level best to make you comfortable with respect to the portion actually, I don't know how many of you are, but yeah, okay, what is externality, सुनो पहले ध्यान से पूरा, okay, फिर मैं मैं माप करवा दूंगे तुमको, तो, if, if, that's what I feel, okay, if the production, याद कर लो, if the production, consumption and investment, क्या बुला मैंने, if the production, बोलो मेरे साथ में, if the production, consumption and investment, of an individual, a firm, or a household, affects, affects, इस पुरी line में, सार का मतब समस्तियों, क्या होता है, synopsis, इस, इस line के अंदर में, तुमारे externality का जो topic है, उसका पूरा सार है, पूरा synopsis है, अगर तुम यह line याद रख लोगे ना, तो बाकी externality पूरा याद हो जाएगा तुमको, फिर से रिपीट कर रहे हूं, आप बाकी याद रख लोगे ना, करते हैं, इसको टेकनिकल लेवल पर भी लेके जाना पड़ेगा, हम कुछ भी करते हैं, हमारे, वाटेवर वी दू, अफेक्ट आफ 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 आवर अक्तिविटी, इस बार्न बाई अधर पीपल और पीपल और सो, तो आफ इस भूरोगे जाना पड़ेगा, so that is you are imposing cost to some outside party who is neither the producer not the immediate consumer that is called externality so basically यह लोग यह बोलते कि अगर आप उस cost को मैं पूरे अगर आप उस cost को consider करोगे तो हो सकता है कि सामने वाले का cost बढ़ेगा तो प्राइस बढ़ेगा प्राइस बढ़ेगी तो सामने बनाने वाला कम बनाएगा तो वो प्रॉपर हो जाएगा वर्ना यूद बी लाइक if you are not considering that that means the cost जो होना चाहिए वो नहीं हो रहा है और सामने वाला misuse कर रहा है resources को वो पढ़ा ही चल रही है तो कहीं नहीं कहीं it's a lot of like what do you say as a dimaag में accept करने में थोड़ा समय लगे बट हो जाएग ultimately जा करके there is a lot of notional stuff actually dimaag के अंदर में okay coming back to the topic actually here now so basically guys is so what was I discussing that कि आप जो भी काम करते हो आप production करते हो consumption करते हो अगर इसका कोई भी बाहर effect नहीं होता है तो वह अच्छी बात होती है लेकिन अगर उसका effect होता है तो वह cost या benefit भी हो सकता है cost या benefit भी ऐसा नहीं कि जब कोई activity करते हो तो सामने सिर्फ cost ही आप third party को transfer करते हो नहीं आप benefits भी transfer करते हो आगे जाके बात करूंगे उसको अपन बोलते है externality तो में एक्जांपल पर आ रही थी actually suppose for example you know जो example उन्होंने दिया वो दियरियों एक और दे दोंगे तो उन्होंने क्या बोला example में कि suppose for example कि kind of because of the health fads what is health fads fashion में कुछ-कुछ चीज यहां थी कि okay we should consume organic vegetables okay so people across the country started demanding organic vegetables and the prices of the organic vegetables are relatively on a higher side in comparison to the simple vegetables okay normal so organic vegetables क्या होता है उसके अंदर pesticide नहीं होगा उसके अंदर में artificial fertilizers नहीं होंगे and all that and because of the health values उसकी prices because आपको उसको produce करने में आपको खर्चा जादा करना पड़ता है आप that is why the cost is relatively higher तो कुछ लोग जैसे गाओं वागर में you know kind of villages and all में so naturally organic vegetables ही consume कर रहे थे but because of the health fads fads का मतलब होता है fashion health fads की वज़े से when the demand of organic vegetables increase across the country what will happen the cost of organic vegetables will increase for for people who are already consuming the organic vegetables okay तो यह एक्स्टर्नलिटी नहीं है एक्स्टर्नलिटी नहीं है यह बोलना मैं चाहा रही तूंग अच्छली बहुत देर से मैं लूज आउट कर रहे थी क्यों एक्स्टर्नलिटी नहीं है क्योंकि यह यह जो डिमांड है यह जो willingness सामने consumer की देने की भाई कि नहीं नहीं जो भी पैसा होगा मैं तो देने को तयार हूं यानि कि उस willingness to consume को तुम डिमांड कर्व के अंदर में इन बिल्ट कर सकते हो कैसे करोगे आप प्राइस बढ़ा दो यानि कि इस पूरी situation को हम market mechanism के अंदर में ला सकते हैं ओके सामने वाला consumption जो करने वाला है वो बोलता है कि मैं पैसा देने को तो वो जादा दिमांड करेगा तो जो प्रोडूजर वो बोले वो दाम बढ़ा सकता है तो इस पूरी चीज को pricing mechanism के अंदर में या market mechanism के अंदर में तुम factor in कर सकते हो ताट मेंस the example which I gave to you the example which I gave to you or similar situations for that matter it is easy to manage why the the prices reflect the prices reflect the full market information to the producer and to the consumer also कोई side effect नहीं ऐसानी कुछ दाएं बाइं से cost or benefit pass on कर रहें नहीं यानि की producer को लग रहा है margin जादा है वो जादा प्रोडूस करेगा consumer का पता है कि मुझे जादा देना पड़ेगा अगर उसको चाहियोगा तो वो देगा that means a willingness of the consumer can be factored into the market mechanism okay and that is why this is not an externality but the problem of external cost externality is that it cannot be brought or it cannot be factored into the market pricing mechanism मतलब कहने का यह हो रहा है कि जो तुम्हारा power जो तुम्हारा plant thermal plant है यह आरन इस्टील plant है जो smoke या fume वो release करता है और जिसकी वजह से कोई third party जो कि ना producer ना कि जो consumer है तो उनकी जो health खराब होती है environment गंदा होता है pollution होता है long term आने वाले 50 सालों के बाद ozone layer कम हो जाएगा वो सारे चीजों का जो cost है जिसको हम external cost बोलते है economics के अंदर में वो जो goods and service की price थी उसके अंदर वो factor in नहीं करी जा सकती मैं ये बोलना चाहरे हो तुमको and that is called externality are you getting the point what I am trying to say so the unique feature the unique feature of externality is that sunnah dhyan से बहुत important बोल रही हूं the unique feature of externality is that you cannot you cannot factor in that external cost in the normal price mechanism okay and that is why you cannot ask for a compensation from the people who have initiated it are you getting the point and that is why the third party है वो producer से या से compensation नहीं मांग सकते because उसको उसको प्राइस करना ही बहुत मुश्किल है I think you got the point right so guys there are many things we just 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 like try to मैं तो थोड़ा point मतब मैं रीड क्यू करने लग जाती because I think तुमको एक ब्रीदर मिल जाएगा okay so I read whatever is written so that it becomes easy for you there are differences between private returns or cost and the cost or returns to society as a whole consumption production and investment decisions of individuals households and firms often affect people not directly involved in the transactions sometimes these indirect effects are tiny but when they are large they can become problematic what economist called externalities जो जो example हम लोग यूस कर रहे है वो तो कोई छोटा नहीं है it is like huge actually इसलिए गाइस पता है इतनी भी सारे इंडस्ट्रीज होते हैं इतना सारा I'm sure you would have heard of की गंगा गंगा पॉलुशन अप गंगा गॉट पॉलुटे यमुना पॉलुटे डली में अग्रा में इतनी इतनी लेडर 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 इंडस्ट्री लेडर मतलब I hope I understand all the bags and chapels and everything you know kind of shoes and everything are done there and belts and everything okay so leather का treatment होता है न वह बहुत ज्यादा ही chemical oriented होता है और वह पूरा का पूरा जो वेस्ट है वह यमुना में डाल दिया जाता है अब तुम सोच के देखो कि कितने सारे लोग उस तुमारे रिवर का पानी पीते हैं कंज्यूम करते हैं वह जो रहने वाले लोग हैं तो वह कितना हामफुल होता होगा उसके बाद जो जो एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं उसके अंदर जो तुमारे एक्वा एनिमल्स सकते ह पानी के पानी का अपना वो भी स्पोईल हो जाता है तो वो सारी चीजों को आज तुम्हें शायद हमें पता नहीं चल रहा है बट धीरे धीरे करके तो अल्टिमेटली कहीने कहें ये ये बड़ा प्रोब्लम बनेगा ये बन चुका है इंफेक्ट ओके हम इतने एर कंडिशनर चलाते हैं तो I am sure you know that like using too much of air conditioners like is depleting our ozone layer तो कहने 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 पानी इतना चोडो सारी चीजें बाते चोड़ते हम there is a lot of shortage of water across the world why we are overusing it we are overusing it can you can you see the big swimming pools every building has got can you imagine the kind of water we use the kind of sanitary system that we use as of today it consumes a huge amount of water okay so kya ho जाएगा आस से पचास साल पहले या फिर पचास साल के बाद क्यों बोलते अभी से बोलो हमारे future generations के लिए पानी नहीं होगा पीने के लिए तो यह सारी चीजें अगर हम नहीं सोचेंगे तो यह कोस्ट है और बहुत बड़ा कोस्ट है जिसको हम रिपेर भी नहीं कर पाएंगे आगे जा करके so we should behave like responsible citizens only okay coming back then they are writing anything that one individual does may have at the margin some effect on the others the unique feature of externality is that it is initiated and experienced not through the operation of price system but outside the market and hence its cost or return is not borne by or paid by the parties यह मने बोला तुमको externalities are also referred to as spillover effects यह multiple choice में आ सकता है neighborhood effects third party effects or side effects as a originality as a originator of the externality imposes cost or benefits on the others who are not responsible for initiating the effect so we can call them as a spillover effect or neighborhood effect or side effect why because jin logo को यह cost bear करना पड़ता है they are not the initiators so and again going further और आगे बढ़ रहे हूं so externality can be reciprocal or it can be unilateral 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 मतलब मैं तुम पे cost यह benefit confer कर रही हूं मैं तुम पे cost पर कोस्ट इंपोस कर रही है benefit तुम पे best you can confer कर रहीया I lost the word okay तो एक ही तरफ से चल रहा है या फिर हम दोनों एक दुस्रे को या तो मेरे वजय तुम cost bear कर रही हो तुम पेर मेरे वजय से मैं cost bear कर रही हो या फिर तुम हरी ज़ए से मैं benefit तो अगर ये वन वे होगा, तो युनिदिरेक्शिन हो गया, और अगर टू वे होगा, तो इसको बोला जाएगा, रसी प्रोपल, एक्जाम्पल सुनना, सपोस, I am playing music system at my home, okay, if I am playing a music system at home, then what will happen, and at a loud noise, what will happen, this is a most, again, very repeat example, actually, तो क्या होगा, जितने मेरे आजवाजव में नेवर्स हैं, उनको प्राबलम होगा, अगर वो लोग सपोस करो कोई प्रोग्राम देखर, if they are watching some program, or they are watching some concert, but my music system is interfering in their watching of the concert, that is again, what is, what is that, but उनका जो गोग्राइगा, तो क्या होगा तमारा, unidirectional होगा, I hope you can understand that, right, reciprocal क्या होगा, ऐसे वो लोगा नग्सांपल दिया है, that, suppose, their example, okay, I will come later on, on the second example also, on my own also, they have given example saying that, कि अगर, suppose there is a baker shop, and there is a, like, machine shop, some, some machine shop, जहां से आवाज बहुत आती है, okay, and there is a baker shop, तो baker shop, fume और smoke create करता है, जो इनलोग को बैर, machine shop को बैर करना पड़ता है, तो यह reciprocal example of externality हो गया, right, अगर मुझसे पूछोगे ना, तो सबसे अच्छा example होता है, congestion, सबसे अच्छा example होता है, congestion, congestion मतलब क्या हो गया, suppose कि मेरी living room के सामने में, तुम्हारी घर के खड़की कूलती है, okay, और उधर बहुत अच्छी view थी, ऐसन तुम्हारा घर होने की वज़जय से में वो यूने देख पा रहे हूं, और मेरा घर होने के वज़जय से तुम यूने देख पा रहे हो, तो वो रही रही मेरा होने के वज़जय से तुम्हारी थी थी थी, this is one of the best example with respect to reciprocal externality, I hope you got the point, then you have positive externality and negative externality, usually अगर तो मुझसे पूछोगे तो positive externality के बारे में तो बात भी नहीं करते हैं, यह negative externality के बारे में ही हम बात करते हैं, so positive and negative externality can be divided into four categories, negative production externality, then positive production externality, then negative consumption externality and positive consumption externality, यह मैं पूरा पहले discuss करोंगे फिर में मैप करोंगे, because example से कुछ नहीं है, so what is negative production externality, सुनना ध्यान से, okay, negative production externality का मतलब होता है, that कि मेरी, सुनना, negative production, मेरी production activity की वजह से, मेरी production activity की वजह से, मैं cost impose कर रही हूं तुम्हारे ऊपर, जो कि तुम्हारे रिसीव करोगे, या तो तुम्हारी production activity में, या तुम्हारी consumption activity में, तुम्हारी consumption activity में, a negative production externality means when my production activity imposes cost only cost imposes cost and you receive that either in terms of your consumption negatively or in cost and you receive either in terms of your consumption or in terms of your production I told you one example that there is suppose some plant which releases a lot of like dirty water or some wastage of your industry into some river and most of them do that actually okay because of that you because of that suppose to make sure that you are two people, one person consumes the water directly for your food and drinking, and the other one is a fisherman, he eats fish from that and he eats it in the market, so he is producing and you are consuming, so basically because of my production activity, I am affecting your consumption because you have to drink bad water, you are consuming dirty water possibly or contaminated water which is not good for your health, so your consumption is affecting and the second person, suppose you are A and and the counterpart is B and the B guy who is a fisherman who is used to you know catching fishes in that river and selling in the market, so basically he is leading a living out of that out of that business activity or economic activity, but because of my production activity, the aqua animals are getting affected, the flora and fauna is getting affected and because of that the fishes would die possibly and he would not basically, it would not be possible for him to carry forward his production activity, got the point, so what is negative production, externality means when my production activity imposes cost and you receive in terms of either your production activity or your consumption activity then it will be called as negative production externality, I have said that I have not said that much, then I have not written examples in this, remember that it will be good, if you read all the modules from the modules then there will be many big pages, what is your advantage of the notes and then the book, then the thing is, then after that we will pause, take a deep breath because we are talking a lot of things, then positive production externality, so what does it mean, positive production externality means, means when my production activity confers benefits to you and you receive either in terms of your consumption or in terms of production, I am sure you have understood what I want to say, right, so it will be called positive production externality, now listen to your attention, suppose, करो, suppose करो कि, एक एक एक्जांपल देती हो मैं तुमको, हाँ, तो बेसिकली गाइस, research and development होता है, right, research and development जब होता है, तो जो knowledge develop होती है, okay, तो भले ये एक अलग बात है कि अगर मैं research and development कर रही हूँ, तो मैं बहुत सारा पैसा खर्चा करती हो, right, लेकिन उस research and development की वजह से, जो gain होता है knowledge का, वो सिर्फ मेरे तक limited नहीं होता है, people at large who have not even paid for that, get benefited out of that, okay, तो मेरी production activity की वजह से, अचली देखा जाएना, तो इस example को मैं दोनों में use कर सकती हूँ, consumption में भी use कर सकती हूँ, production में भी use कर सकती हूँ, मतलब मेरी R&D की activity की वजह से, क्या हो गया, कि suppose कोविड कल्चुल example लेते हैं, तो कोविड की vaccine के लिए अगर मैंने R&D किया, और मैं कुछ results के साथ अच्छा निकल पाई, तो कितने सारे लोग हैं दुनिया के अंदर में जनकी जाने बच जाएगी रहता, कितनी तो consumption में तुमको benefit मिला, और मेरी R&D की वजह से, जो दूसरी companies हैं, उनको भी तो फाइदा होगा, उस knowledge को जब मैं उनके साथ शेयर करूँगी, तो उनको production में फाइदा होगा, तो this example can be used, that means, my production economic activity, okay, conferred benefit and you received both in terms of consumption and as well as production, एक और चीज़ बोलते हैं, for example, बोलते हैं कि अगर मालो कि मैं company हूँ, जो उन्होंने दिया वा है, इस skill मैं अगर अपनी manpower को training करती हूँ, suppose करो, अगर मैं अपने manpower करती हूँ, तो वो जो training है, जब वो बंदा निकल जाता है मेरी company, तो क्या मैं उसके training को मैं अपने पास रपस ले सकती हूँ, क्या नहीं ले सकती हूँ, तो जो मैंने उस आपमी के skill sets को develop किया है, उस skill set से दूसरी company में जब हो जाएगा, तो दूसरी companies को भी फाइदा होगा this is one of the examples that they have given actually, it is like that way, then negative consumption externalities, इसकी तो कोई हद ही नहीं है actually, यह तो हम रोज करते हैं, पता है कैसे, इसको कैसे परे, define करते है, for example, दोंगे, negative consumption externalities, is the, okay, is the benefit conferred, okay, because of my economic activity, सुना ध्यान से, benefits conferred because of my economic activity, which you can receive either in terms of consumption or production, अब सुनना ध्यान से, हम मतब यह डेली बेसिस पर बोला जा सकता है कि, तुम मुवी हॉल जाते हो, दियावा नहीं, but I don't know, दियावा नहीं दियावा एग्सांपल, तुम मुवी हॉल जाते हो, right, और मुवी हॉल में जा करके हम कितनी गंदगी मचाते हैं न wherein, my negative consumption, my activity, my economic activity of consumption, मैं मुवी हॉल, मुवी देखने के लिए गई थी, तो movie देखना इस what? consumption, तो my economic activity of consumption conferred cost not benefit, अगर मैंने कही benefit बोला तो गलत बोल दिया, मुझसे निकल गया होगा, okay, conferred cost on you, तो जो दूसरे लोग movie देखने आएंगे, उनको उसकी aesthetic value किती ही lose हो जाएगे, क्या है, कितना गंदा है, तो उनकी consumption का फ्यट कर रहा है, तो they received in terms of consumption, cost है, they received in terms of consumption, and the movie hall owner है, उसकी जो goodwill है, वो खराब होगी, तो हो सकता है, आगे जाके बाहर जाके, लोग बोलेंगे, इनका cinema hall बहुत ही गंदा रहता है, तो क्या होगा, लोग बोलेंगे, नहीं, cinema hall में नहीं जाएंगे हम, यह बहुत गंदा रहता है, तो तुमने क्या किया, तुम्हारी consumption की externality, positive consumption externality क्या होता है, kind of, मेरी economic activity से, मेरी economic activity of consumption की वज़से, benefits create होते हैं, और वो तुम्हें transfer होता है, either in case of consumption या फिर production, अब सुना ध्यान से कैसे, एक ना negative consumption externality का एक और example, उन्होंने बहुत अच्छा दिया वाए, कि मानलो की, कुछ बदमाश बच्चे क्लास में पढ़ाने नहीं दे रहे, suppose करो, बहुत शोर मचा रहे, and they are creating a lot of ruckus in the class, and because of which, the teacher is not being able to, like, give her instructions properly, so basically, you are restricting her to do her work efficiently, that is again example of negative consumption externality, basically, okay, then positive consumption externality, positive consumption externality कैसे होता है, कि, for example, guys, कि अगर, अगर, सम्झो की कोई health club है, okay, कोई health club है, और health club में कोई gym trainer है, इसको तुम personal trainer बोले या जो बोलो, अगर तुम personal trainer को, वो जो health club वाले, जो owners हैं, वो बोलेंगा, भाई, आप free में यूज़ कर सकते हो, so what will happen, उसकी health अच्छी रहेगी, correct, उसकी health अच्छी रहेगी, तो वो और मन लगा के काम करेगा जिसके आपकी production भी बढ़ेगी, okay, और जो लोग वहां पर आएंगे, उनको और अच्छी feeling आएंगे, because he would be happy from inside, एक तो ये ग्जाम्पल होगे, एक और बहुत अच्छा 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 अपल है, कि suppose, that is again very cliched example, okay, that अगर there is a like, there is a business called beehive farmer, have you heard of that, कि ये जो तुमारे होत होती है, पता है ना, और हनी बीस कैसे बनाते हैं, शहद कैसे बनाते हैं, या हनी कैसे बनाते हैं, they take the, they extract the juice of the fruits and the flowers, okay, and I am sure you know that the bees are a big source of pollination, तो तुमको ये पता हो ना, कि पॉलिनेशन जितनी ज्यादा अच्छी होगी, उतना ज्यादा वो पर्टिकुलर फूट या ना, तो एक बी फार्मर ने अपना कुछ सिस्टम सेट अप किया और बाजू में सपोस्कर एपल का और्चर्ड था, तो डोंट या थिंग बोथ आर गेटिंग बेनिफिट आप दो इस, बोथ आर गेटिंग बेनिफिट आप दो इस, हाओ, कि the bees will go and extract the sweet juice of the apples and the quality of the honey would be good, that means the the beehive farmer, that means, मेरे और्चर्ड होने की वजह से, मेरे और्चर्ड होने की वजह से, I am conferring benefit to somebody which is like beneficial in production activity of the beehive farmer, right, उसके जो honey की quality हो बहुत अच्छी हो जाएगी, लेकिन मुझे भी उससे फायदा हो रहा है, कैसे, कि the bees will help me with a better pollination and my orchard and the number of apple trees will be growing more and more, which I wouldn't have been able to do on my own, so these are examples of positive consumption, externalities, उन्होंने भी कुछ examples दिया, तुम देखने ना module के अंदर में, कोई जरूरी नहीं जो उन्होंने दिया वही तुमको लिखना है, बट यहाँ देखना जरूरी है, you must see them, so this is like guys, all about externality, a lot of things we discussed actually, अगर बोलोगे तुम एक recap करा देती हूँ, chapter का अभी तक जो हम लोगो किया, खास करके externality के अंदर में, तो हम लोग ने externality के बारे में, define किया, what is externality, okay, then उसके बाद, price mechanism के अंदर नहीं आता है, वो, वो discuss किया, unidirectional होता है, reciprocal होता है, वो हमने discuss किया, positive होता है, negative होता है, यह discuss किया, and positive negative के अंदर में, हमने यह 4 topics discuss किया, I am sure you are fine with that, okay, so now it is time to understand and study that how does externalities lead to inefficiency of the allocation of resources, deep breath लेलो, okay, ready, so we were discussing that how externality leads to inefficiency in the allocation of the resources, मैंने जब शुरू किया यह chapter, तो तुमको एक बात मैंने बोली, कि तुम्हें इस chapter के अंदर में, रादर बहुत सारे chapters के अंदर में, lost की feeling आएगी, क्या पढ़ रहे थे, कहां जा रहे हैं, मतलब you will just lose out the track, बहुत ज़्यादा possible है, तो बार बार अपने आपको यह याद दिलाते रहो, कि क्या chapter का नाम क्या था, क्या पढ़ना था, और हमें कहां पहुचना है, तो अगर मैं इस chapter की बात करू, market failure की बात करें, इसके four factors मैंने तुमको बताए, उसमें से अपना second वाला factor चल रहा है और वो है externalities, तो अब तक जो अपने लगोंने discuss किया, externalities के बारे में discuss किया, कि उससे क्या होता है, क्या problem होती है and all that, अब यह discuss करने वाले हैं, कि that how externality would lead to inefficiency in the allocation of the resources, तो एक चीज मैंने और बोली तुमको थोड़ी दर पहले कि जिसे monopoly के बारे में जब बात कर रहे तो सुनो ध्यान से, जितना सुनो है उतना याद हो जाएगा portion तुमको राइट, तो जब मैं monopoly के बारे में बात कर रहे थी, तो मैंने तुमको यह बोला, कि तुम यह सो सकते हो कि अगर वो लोग, जो monopolistic power है, एक न कि efficiency in allocation का यह मतलब नहीं है कि जादा दाम और कम supply, नहीं, इसका यह मतलब नहीं है, इसका यह भी मतलब है, proper दाम, उचित दाम पे सबको मिलना भी चाहिए, सिर्फ उन लोगों को नहीं मिलना चाहिए, जिनके पास पैसे जादा है पे करने के लिए, that is again a market failure actually, that is again a market failure, यानि कुछ लोग उसको monopolize करके बैठेंगे और जिन लोगों के पास में income जादा है, वो लोग हरी देंगे, this is not efficiency, this is failure of the market to allocate the goods and services on an equitable basis, socially optimal output, यह जारगन, एक वकाबलर ही है, इसका यह मतलब होता है, कि society में properly, अगर वो resource available है, तो उसमें से थोड़ा-थोड़ा सब को मिलना है, इसको efficiency भो लेंगे, I hope you are getting the point exactly what I am trying to tell you, okay, now, यहां से discussion आगे ले जाने के पहले, एक चीज, एक टर्म, तुमको ध्यान रखना है, total social cost, so what is total social cost, it is like private cost plus external cost, you can see that on your screen, I am sure you are able to see, right, now, private cost क्या होता है, you know, whenever I manufacture something, I bear some direct and indirect cost like raw material, then energy, then labor, then whatever, rent, everything, that is like private cost, whatever cost a producer or a manufacturer incurs while manufacturing one unit of a particular goods or service is called private cost, okay, what is external cost, external cost is the cost which is borne by the third party, who is the third party, he or she is neither a producer nor the immediate consumer, मतलब क्या हो गया, कोई जैसे यही example चल रहा है अभी तो discussion के अंदर में, कि अगर आप कोई iron and steel plant की बात करते हैं, या कोई aluminium plant की बात करते हैं, तो वो जो उसमें से smoke निकलता है, फ्यूम निकलता है, वो जो producer है, वो भी cost में नहीं करता, जो consumer है, उसको बेहर नहीं करना प ओके, I am sure you are getting the point, what exactly I am trying to say, it means private cost plus total negative externalities, I am sure guys you are getting the point, इसके बार में नहीं करने में करने वाले हूं, okay that means there are no externalities involved in that particular production okay or consumption for that matter यानि कि अगर तुम ऐसे भी बोल सकते हो अगर externalities नहीं होंगी suppose करो किसी भी काम से for example अगर मैं पढ़ा रही हूं इसमें कोई externality I don't know मुझे तो ऐसे feeling आती है कि कोई भी हम काम करते हैं यानि कि तुम you are paying me the fees I am teaching you right तो बिल्कुल इसमे externality नहीं है अब यह ध्यान रखना है कि externality से negative नहीं होती positive भी होती है अलग बात है कि discussion के अंदर में positive वाली चीज नहीं आती है तो ऐसे so called externality negative तो नहीं है कम से कम इसके अंदर में okay तो इस case में जो मेरा cost है और तुमसे जो में fees लेती हूं यानि कि तुमको जो cost पढता और मुझे जो benefit मिलता है वो बराबर हो गया तो अगर externality नहीं होगी तो private cost will be equal to the social cost similarly if there are no externalities involved then private benefits will be equal to the social benefits I'm sure guys you got the point what exactly I'm trying to say now the more important point here is that he usually jab koi manufacturer hai suppose production house hai apna pndl ya balance sheet jobo banayega na to uske under me sir private cost co consider karega he will not consider the externalities involved in that that means he would never be able to know that the basically he did not consider the external cost which is happening because of his activity so what will happen he would never come to know how much resources should be used what is the actual cost of his economic activity actually okay and if somebody doesn't stop him if somebody does not intervene that means the actual society cost which is which is borne by the society as a whole okay that means that also means that the benefit received by the society because of his activity is relatively on a lesser side then the cost involved kuki he is considering only the private cost and not the total social cost I hope you are getting the point completely right yeah up my name liqa bhi eek or baton na dhyan se ki usually kya hota na ki ah hume hume a sa bolte you know kind of a sa dhimag miri batari hume a sa bolte ki that market mechanism is good enough to consider all the like tumhari kharidhani ki jho willingness consumer ki aur meri ko jho cost hai agar mai puri tarah se mata humara match kar jaya to market mechanism is at equilibrium lekin point here haa phe yeo hota hai ki hum sir private cost of private benefit ki hi baat karte rahe jata hai we are actually not talking about the social cost and social benefit actually hona kya chahiye the equilibrium point would be that point where the total the total social cost of producing something of any economic activity is equal to the total benefit received by the society because of that activity tab tum bologi ki market equilibrium pe hai aur us equilibrium pe jho output produce hooga usko bola jayega socially optimal output okey aaghe guys badhate hai thoda sa aur dhekhu yaha pe liqha hai hai nahi saari baat hai money module se liya cut shot karke kaafi zyada social benefits are the total benefits accrued to the society from an economic activity social benefits can be defined as private benefits plus benefits to the third parties tum samaj gaya may kya boru yaha pe then the presence of externalities creates a divergence between private and social cost of production matlab kya ho gaya agar externalities jada hongi so there will be a lot of gap between private cost and social cost correct na aur wo sahi nahi hai that means manufacturer ko consumer ko kabhi bhi pata nahi chalega ki real cost kya hai iska and yeh cheezo ka society pe affect nahi aega tum aisee to nahi bol sakta yeh baat already maipan aaj ki lecture me discuss kar chukai hai right if producers do not take into account externalities there will be over production and market failure kyunki tumko procure karne mein kharcha kam lag ra hai tumko banane mein kharcha kam lag ra hai kyunki tum real cost to consider nahi okay externalities cause market inefficiencies because they hinder the ability of the market prices to convey accurate information about how much to produce and how much to consume i hope you got the point i told you that the biggest problem and the unique feature of external cost is that it cannot be built up into the market mechanism price mechanism actually that is a bigger problem okay and this can be only done by government no private person would consider that oh kyu karega i mean there would be no incentive on his part usko to ramse because an individual firm an individual or a household can think only about themselves they cannot think about the environment or the broad level things that we are discussing here that we are discussing here abhi joham baate karre a market exchange assumes that participants have total control over every aspect of their product and that the prices they charge represents the full cost and production plus profit manai bola tumko as a matter of fact the producers of products with extensive negative externalities are not fully accountable for the full cost of their production kya koi b plant joh chemical ka plant run karta hai or any other person for that matter does he feel accountable for the pollution he creates in the environment no okay without government intervention such a producer will have no reason to consider the social cost of pollution the problem though serious does not usually float up much because kya bula ki waisi toh problem bahut jahada serious hai but then it is it is not like people do not consider it to be very serious doesn't come to our mind because hum ya identify hi nahi kar pate ya hum identify hi nahi kar pate hain ki kis ki wajah se ya nuksaan ho raha hai one to one identifying cause effect relationship build up karna bhot muskil hai or zone layer deplete karra kis ki wajah se karra kis ko accountable tum bolo ke toh ye cheeze aysa nahi ki problem serious hai pehli baat ho bhot lohon ko ye bhi nahi lagta ki problem serious hai and if they at all somebody feels like okay so it is very very difficult to identify a particular one like tum aysa nahi wo sate okay isi ki isi insan ki wajah se aysa ho raha hai okay i hope you get the point right the society does not know precisely who are the producers of harmful externalities even if the society knows it the cause effect linkages are so unclear that the negative externality cannot be unquestionably traced to its producer i think guys you got it the point got the point to you don't want to miyad karo gay right who are the producers yani you cannot identify who are the producers of harmful externalities and even if you can identify you cannot build up exactly one-to-one cause-effect relationship who boli ka sir meri wajah se thodi ho raha hai aur bhi log toh kar raha hai to quantify karo ga kya agar ozon ka layer itthi percentage se deplete kar jata toh ye quantify karo ga tum ki kiska kitna portion kiski wajah se deplete kiya hai nahi karo ga the boy ba discuss ho rhea ya haan pe ab aage burn neke pehle okay before we look into the effect of externalities there are a few terms guys yaad karo dekhne ki wujurat nahi padegi tumko sunna dhyan se abhi six terms are there six okay jiasse thana social cost private cost and external external cost right usi tarah se social benefit private benefit and external benefit to six ho gai to marginal social cost marginal private cost marginal external cost samjha nao ek-e karke discuss karte hai what is marginal private cost marginal private cost is that cost which you incur for every incremental unit of goods and service ka production samjha raha hai kya ki koji bhi ek incremental agar unit koji manufacturer produce karta hai to us ek incremental unit banane ke liye joh uska kharcha lagta hai jis ko tum identify kar sakte ho direct raw material labor and all that usko bola chahe ga marginal private cost what the point then marginal external cost what is that the external cost the external cost born by the third parties okay for every one incremental unit of production of the goods and service by by the person is called marginal external cost yani ki tumhari ek unit banane ki wajah se extra ek unit banane ki wajah se joh bahar tum third party ko cost incur karte ho usko bola jayega marginal external cost waisa dono ko add kar doge to ban jayega marginal social cost but how would you define marginal social cost is the cost borne by the society as a whole for every one incremental unit of production okay and it will include of private cost as well as external cost similarly marginal social benefit okay marginal private benefit and marginal external benefit come on by one marginal external benefit the benefit the benefit enjoyed by the benefit enjoyed by the consumer for by consuming every one unit of incremental goods and service dhyana production chalega consumption chalega confused madho jana okay so the enjoyment in the enjoyment received by consuming one incremental unit of goods or service is called marginal private benefit consumer okay consumer the demand curve okay now the the benefit enjoyed by the third parties with by the consumption by tum consume karte ho third party ko fayda hoota hai by one incremental jab tum ek increment jab tum tum korn ho consumer jab or one incremental unit ko consume karte ho ok ya produce karte ho to bakal valek ko jb findta by consuming or producing that one incremental unit is called marginal external benefit दोनों को add कर दोगे तो social benefit आ जाएगा यही देखुच 6 दे रखा है at equilibrium your marginal social cost should be equal to marginal social benefit यानि एक incremental goods या service को produce करने का जो incremental social cost होता है that should be equal to the marginal social benefit यानि तुम्हारे एक incremental unit के produce करने से total private और external cost जो तुम impose करते हो उतनी ही benefit अगर सामने वाले पे जाती है उतनी ही quantity होती है उसको बोला जाएगा what level of equilibrium and that will be called as socially optimal output marginal private cost is a change in the producer's total cost brought about by production of an additional unit of goods and service या बोला तुमको जब तुम अगर अगर producer एक incremental unit बनाने से जो उसका खर्चा बढ़ता है उसको बोला जाएगा marginal private cost या supply कव हो गया तुमारा आम शोर्यान समझ में आगई बात marginal external cost is a change in the cost of the parties other other than when the third parties were used किया था okay other than producer or buyer of a goods or service due to an additional unit of goods or service marginal social cost is a change in the society's total cost यानि कि society as a whole okay society as a whole दो कोस्ट बेर करती है राइट उसमें दो लोग हो गए ना एक तो जो MPC plus MEC that is marginal private cost और marginal external cost होता है यानि बहुत simple अगर दिखा जाए तो एक additional unit बनाने से मैं प्रोड्यूजर हूं तो टोटल कॉस्ट बेर करना पड़ता है private as well as external उसको बोला जाएगा marginal social cost इतना मुश्किल तो नहीं है marginal marginal private benefit marginal willingness to pay okay it is demand का basically एक incremental unit को consume करने से एक incremental unit को consume करने से जो मुझे satisfaction मिलती है okay मतब I hope you get the points right वो बोला जाएगा marginal private benefit okay then marginal external benefit is a change in the benefit to parties other than the producer or buyer of goods or service due to additional unit of good or service यानि कि अगर तुम consumer हो suppose करो जब हम मैं अगर यह calculator खरीती हो ना तो मुझे खरीदने से यह जो मुझे फाइदा immediate होता है right वो बोला जाएगा marginal private benefit लेकिन इस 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 calculator को consume करने से okay एक incremental calculator को consume करने से मतब यूस करना मतब यूस करना ही होता है okay जो third parties को benefit होती है उसको बोला जाएगा marginal external benefit सम्झा क्या सम्झा मैं क्या वोलना चाहरे हूं तुमको okay then marginal social benefit is the change in the society's total benefit associated with an additional unit of goods and service दिमाग में बहुसार ग्सम्पल्स भी आ रहा है एक्शली okay लेकिन ठीक है अभी आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा so when no externality is present there are no external cost and marginal cost is same as marginal private cost and marginal social benefit is the same as the marginal private benefit therefore marginal private cost is equal to marginal social cost and marginal private benefit is equal to marginal social benefit इसकी बाद कर रहे थी और अगर externality रहेगी तो marginal social cost will not be equal to marginal social benefit marginal social cost will not be equal to marginal private cost correct ना and marginal social benefit will not be equal to the marginal private benefit अगर externality होगी तो day-to-day के examples अगर निकालोगे ना तो बहुत सारे examples निकल जाते हैं actually for example कैसे बोलूँ मैं तुमको suppose covid situation में अगर अपन लेते हैं तो कितिनी सारी companies R&D मैं हो सकता exact जो example बोल रहे हूं बट कहीं ना कहीं तुमको कुछ ना कुछ आइडिया लग जाग और तुम शायद refine भी कर पाऊगे मेरे examples को for that matter जैसे for example covid हुआ okay तो covid में कितनी सारी companies ने R&D शुरू कर दिया correct है तो तुम ऐसे सोचो कि एक एक वो R&D जब होती है तो सिर्फ उस company को फाइदा नहीं होता है हजारों लोगों को हजारों लोगों को जो उस company के अंदर में काम कर रहे हैं उनको भी फाइदा होता है in the sense profits बढ़ती है उसके बाद यह मस सोचना कि जिसको injection लगता है उसको ही फाइदा होता तो क्या होगा कि I am no more contagious I am no more contagious are you getting the point तो एक आदमी के एक additional आदमी के कोविड के injection लेने की वजह से society में मेरी वजह से जितने भी infections हो सकते थे वो रुग गए अच्छा एक्जामपल है न कितना अच्छा एक्जामपल है कि एक आदमी के एक incremental human being के कोविड इंजेक्शन लेने की वजह से कितने सारे लोग है मुझे तो benefit यह मेरा marginal यह मेरा private benefit लेकिन मेरी वजह से मेरी वजह से कितने सारे ऐसे लोग हैं जिनको कोविड अब नहीं होगा तो क्या हो गया यह शोशल बेनिफिट वा ना यह थर्ड पार्टी बेनिफिट हो गया तो कितने अच्छ एक्जामपल हो गया देखो तो for that matter for every one injection for every one covid injection the marginal social benefit is very high तो इस तरह की चीज आगे वही मैं तो बोली निक एक्जामपल मेरे दिमाग में बहुत आरे बट क्या होता है एक्जामपल दिमाग में आना और उसो conceptualize करके तुम्हारे तक पहुंचाना फर्क है कहीं इसा नहों कि मैं को आपल बिल्डप करूं और वो लाइक इतना रेलेवेंट ना हो होता है ना एक दिमाग में थौट है कंसेप्चुलाइज नहीं किया अभी कंसेप्चुलाइज हो गया इंशर सम्झाए नों को okay now what is a socially optimal output it is a amount of output which takes into account all the benefits and all the cost when we want to find out whether social efficiency is achieved or not but basically the the socially optimal output would be equal to marginal social benefit is equal to marginal social cost यह उपर बात करें थी ना वो अलग था वो क्या था कि अगर एक्स्टर्नलिटी नहीं होगी तो marginal social cost will be equal to marginal private cost ,दिहान को दोनों बात में बहुत फर्क है ओके, दोनों बात में फर्क है, अगर externality नहीं होगी, externalities नहीं होगी, तो marginal social cost will be equal to marginal private cost and marginal social benefit will be equal to marginal private benefit, correct है, अगर externality होगी, तो ऐसा नहीं होगा, divergence रहेगा दोनों में, common sense अब लगाओ थोड़ा सा, ठीक है, यहाँ पर मैं क्या बूर रही हूँ, कि socially optimal output वो होगा, जहाँ पे, एक incremental goods and service बनाने से, जो marginal social cost है, वो marginal social benefit के बराबर होना चाहिए, तो जाके वो जो point होगा, intersection का, उसको बोला जाएगा, optimal output, उस price पे जितनी quantity बननी चाहिए, उतनी ही बन रही है, यह न डाइग्राम है, बोलो कि तुम मैं बना के तुमको दिखाती हूँ, तभी समझेगा तुमको, रुख जाओ, तुमको भी रुख में बना लो, ना क्या फर्क पड़ता है, I'll use a, maybe, scale. I personally feel that even you don't draw, you don't understand, so whether you draw in rough also, it is okay, but then you should draw, बिना द्रॉख करे सवाल ही नहीं उटता है, तो suppose करो कि यह तुमारा, डिमांड करव है, ओके, और यह तुम्हारा, सप्लाइ करव है, यहाँ पे आएगा, कॉन्टिटी, और यहाँ पे आएगा, प्राइस, I hope you are fine with this, okay, now, ruler के अंदर में, ruler के अंदर में, अपने कुछ चाहिए, 0 या 90 डिग्री इज राइट, यहाँ पे मैं लेने वाले हूँ, I can take the same color, maybe different color, this is the equilibrium, मैं assume कर रही हूँ, guys, यह एक चीज नहीं यहाँ पर assume करनी होती, पता है, वहीं मैं बात बुलते कर, मैं draw नहीं करूंगे तो यह बाते तुमसे बोल भी नहीं पाऊंगे, मैं, अब देखो यहाँ पे, यह तुम्हारी है, कर देखो यह तुम्हारी है, अब देखो यह नहीं पता है तुम्हारी है, और यह क्या है पता है तुम्हारी है, अह, I have written my name, I don't know why, let me remove this, okay, so here this is, here this is, marginal private cost, यह, okay, so basically I am assuming that there is no externality in the demand curve, demand side, consumption side में कोई externality नहीं है, मतलब क्या हो इसका, कि मेरे, मैं consumer हो, मेरे consume करने की वजह से, किसी third party को कोई problem नहीं हो रही है, कोई भी तरह के externality डेवलप नहीं हो रही है, तो ना तो अच्छा ना खराब, तो क्या हो गया, marginal private benefit will be equal to the marginal social benefit, right, now यह marginal private cost है, ओके, लेकिन, यहां पर लो क्या चलेगा, यह वाली लाइन जो तुमारी है, अब देखो तुम क्या हो रहा है, यहां problem, problem यह हो रहा है, सेम डाइग्राम है, तुमारी शीट में भी दिया भाया है, मैंने, ध्यान दो, चलो, mutations मुझे डाल लें, तो तुर डिस्कस करते हैं, यह हो गया, marginal social cost, correct है, this is like, q1, and this is like q2, 0, this is like p1, and this is like p2, समझ आ रही है, दो पॉइंट्स लिये हैं, मैंने यहां पे, यहां देखो, यह पॉइंट है, और, यह पॉइंट है, दिखा क्या तुमको, तो basically कहने का क्या मतलब हुआ, कि हमने एक चीज में तो assume कर लिया कि constant चल रहा है, marginal social benefit is equal to marginal private benefit, and because of no externalities existing, but here, this is the marginal private cost, at this point, at this point, here, you are producing q2 quantity, can you see, you are producing q2 quantity, and you are selling at p1 price, correct है, लेकिन actually, इसका जो cost है, actually, इसका cost पता है कितना है, अगर हम marginal social cost, यानि कि external cost को consider करें, तो price p1 नहीं होने चाहिए, price p2 होना चाहिए, समझा रहा है, बात मैं क्या बोल रहे हूं, फिर से repeat कर रहे हूं, अगर हम external cost को consider ना करें, अगर हम external cost को consider ना करें, अगर हम एक्स्टरनल को consider ना करें, जो आरेन इस्टील प्लांट की बात कर रहे थे ना, तो उसकी वज़य से जो smoke होता है, जो pollution होता है, वो तुम consider अगर ना करो, तो क्या चिलोगे, सिर्फ उसको बनाने का जो immediate raw material है, rent है, जो खर्चा होता है direct-indirect, जिसको तुम, जिसको एक producer actually P&L account में डालता है, अब ज्यादा बेटर होगा ये, तो वो उसकी और profits की loading करने के बाद P1 पे वो बेच पाता है, और उस P1 पे Q2 quantity की जितना वो produce करता है, लेकिन उसने क्या किया, उसकी company की वज़ह से, उसकी manufacturing unit की वज़ह से जो smoke होता है, जो external cost होता है, वो उसने cost inculcate factor in नहीं किया price mechanism के अंदर में, मैं ये बोल रही हूँ कि अगर तुम उस external cost को भी factor in करोगे तो उस चीज की price per unit P1 नहीं होनी चाहिए, P2 होनी चाहिए, तो अगर P2 की price कर देते हो, तो market में demand curve शिफ्ट कर जा रही है, ये लेफ्ट हैंड में दिख रहा है कि तुमको, यह दिखा तुमको, यानि कि उस price पे P2 पे जो quantity वो sell कर पाएगा या produce कर पाएगा वो Q1 होगी, Q2 नहीं होगी, समझा रही है बात, और अगर तुम Q2 produce करना चाहते हो या sell करना चाहते हो, तो फिर यह price P1 नहीं होनी चाहिए, यानि कि तुमको पता इसका क्या मतलब हुआ, इसका यह मतलब हुआ, रादर यह लोग क्या वोलते हैं, पता है, इसको तुम directly उपर लेके जाओ, यह वाला पार्ट, और पता है इसको क्या बोलते हैं, लोग इसको बोलते हैं, अगर तुम्हें Q2 quantity produce करना है और sell करना है, तो वो P1 नहीं होना चाहिए, वो तो पीटो से भी उपर होना चाहिए, समझा रही ही बात? वेलफेर का लॉस कर रहे हो, और यह जो पार्ट है न, इसको यह लॉस वाला पार्ट है, और तुम्हों को पता है, इसको क्या बोलते हैं, टेक्निकली इसको बोलते हैं, डेड़ वेट लॉस, समझ आरही है बात इसका यह मतलब हुआ कि मतलब हम यह क्या बना रही हुआ है यह वाट इम आ दूए अग्जाक्ली आयम ट्राइग तो मेक जूपटिमल आउट पूट पूट ओके इंडरिंग डेक्स्टर्नल कॉस्ट एक्सटर्नल इसके बारे में बेनिफिट्स के बारे में तो बात ही नहीं करते हैं कोस्ट की ही बात करते हैं इसले फिनांस या एकनोमिक के अंदर में तो मैं तुम को यह बोल रही हुँ कि अगर तुम एक्स्टर्नल कॉस्ट जो तुम्हारी वज़स से सुसाइटी को बेर करना पड नहीं पड़ रहा है वो तुम इग्नोर करते हो then you are producing or selling Q2 quantity at a price of P1. If I consider the external cost then the price per unit should not be P1 it should be P2 and if the price is increased from P1 to P2 तो तुम Q2 नहीं बेच पाओगे तुम Q1 बेच पाओगे तुम Q1 बेच पाओगे ना तुम मनुफेक्टर कर पाओगे कोस्ट बढ़ गया और ना सामने आला कंस्यूम करेगा और अगर तुम Q2 बेचते हो तुम पीवन पर नहीं बिखेगा वो तो पीटो के फिर ऊपर जाएगा अगर मैं लाइन नहीं को डाल दूँ महां पर यानि कि तुम इतना जो मैंने शेड़िया किया है उतनी उतना जो पार्थ है सोसाइटी के रिसोर्स के ऐलोकेशन का तुम बरबाद कर रहे हो and that is called dead weight loss in terms of technicality I hope guys you have understood there even a big paragraph on this but I don't think that we should be writing that more important is that you understand your samaj me aga to language at q1 at p1 price we sell q1 quantity but at this quantity we consider only marginal private cost if we consider the external cost the price should not be p1 it should be p2 at p2 the quantity would not be q2 it will be q1 and so on but still if we are selling q2 quantity you know at p1 then there is a loss of welfare of the society in terms of allocation and that shaded area would be called as dead weight loss यानि उतने उतना portion जो है उतनी वाल्यू उतना पैसा बरबाद हो रहा है and that shows that जितना प्रोड्यूस होना चाहिए जितना जितनी सुसाइटी को पैसे के टमस में बेनिफित मिलनी चाहिए जितना उस चीज के प्राइस होनी चाहिए वो चंसिडर नहीं हो रही है and that will lead to sub-optimal allocation of the resources because सामने वाला काउंट ही नहीं कर रहा है उस को को okay so this is about externalities guys I think I'm sure guys I've tried to do a lot of justice with the understanding part still if you have a doubt you can definitely post me on that what I am wanting you to do at this moment is that let's start the new topic called public goods शुरू कर दे ये तुम्हारा डाइग्राम रहा देखो बनाया डाइग्राम उनने negative production externalities and loss of social welfare देखा तुमको ये पर सेंट बनाया उनने है देखो exactly same है right उन्होंने इदर इसको क्यों तो इसको क्यों I mean doesn't matter at all I hope you're all grown of students क्या लिखा है marginal social benefit is equal to marginal social cost it means a last unit produced should yield benefits to the society as a whole that exactly equals the cost to the society for producing that last unit चले आगे okay आगे बढ़ते हैं ले शुरू करते हैं next public goods if you remember at all when we started the topic this market failure I told you that there are four major reasons of market failure market failing where it fails in the allocation of rather efficient allocation of the resources to पहला हमने क्या पड़ा the first one was monopoly because a few people one person or a few people together okay they control the market and that is why it is not possible to have a proper allocation मतब efficient allocation resources की socially optimal तरीके से नहीं हो पाता है because of monopoly okay मैंने शाद कहीं नहीं नहीं कितना भी चाहो तो market को perfectly competitive नहीं बना सकते मैं क्यों यह point यहां पर बोल रही हूं because यह भी हमने अचीवड पर्फिक्ट एफिशेंसी इंटम्स अफ़ आलोकेशन बट कभी भी वो पर्फिक्ट कॉंपेटिशन वाली जो चीज हो अचीव नहीं हो सकती इसके बारे मैंने बात किया था because of factors and the resources of production are controlled by people सबके पास एक जितनी जमीन होती है क्या तुम possible कर सकते हो कि सबके पास तुम लैंड बराबर बांट तो possible है क्या नहीं possible है disposable income सबकी तुम बराबर करी नहीं सकते कुछ हद तक कुछ communist जो governments होती है या socialist governments होती है वो try कर सकते हैं मतला basically तुम ऐसे तुम नहीं बोल सकते हैं कि मेरे पास ज्यादा पैसा मैं रॉलक्स की वाच करेच सकते हो तो अब मुझे यह कोई सरकार की बोलेगा तुम को ज्यादा पैसा तुम ज्यादा पैसा है तुम सामने वाले को बांटो ताकि वो भी रॉलक्स खरीत पाए कैसा कर तुम नहीं कर पाओगे ना हां मुझे थोड़े पैसे थाक्स के नाम पे जादा ले सकते हो और उसको खाने पहने रहने की जितनी सुविधा तुम प्रवाइट कर सकते हो का कि बेसिक रिक्वार्मेंट से सामने वाला डिप्राइब ना हो यह कर सकते हैं बट तुम यह तो कर सकते हैं कि भई आप कोई आप आप एक लुक्षिरी ब्रैंट का पुछ पहनते हो क्या आपकी इंकम जादा है तो आपको एक्विटेबल डिस्टिशन का मतलब यह हुआ कि उसको भी आप पहना हो ऐसा कोई कर ऐसा पॉसिबल नहीं है करना है तुम नहीं है करना है तुम सकते हैं करना है तुम आपको एक बेस्ट पर डिस्टा एंड आपको शच्टए कम आपको भी रूब यह हुआ कर चैप्रू का अपुड कर पॉसका रूब्ली नहीं हम लोगो ने वी उसके अंदर में हम लोगो ने वी हाद शुरीड आपको प्लीड रिमेंब प्रिटेबल there number one that the there can be many differences but the exact difference for example I had mentioned you there that agar koi definition tumse poochay ki what do you mean by public goods you would say that goods and services produced by government is public goods no this is not the correct definition of a public good public good kehlane ke liye you need to have two important points number one non-rivalrous matlab if I consume the availability in terms of quantity and quality does not reduce for you non-rival for example agar mein ek apple kharitiyo wo apple mein hi consume karongi yani tum hari tum nahi consume it at one point of time or tomorrow mein dono consume nahi kar sakti yani tum hari lihi kam ho ga okay that way then non-feasibility of exclusion matlab tum mere ko consume karne se nahi rog sakte samani wale ko be nahi kar sakti for example national defense sirkaar yeh ni boh sakte ki isko protect karein ya isko nahi karein ya no it's not possible that means we cannot exclude someone from consuming that okay whole of it is available to me whole of it is available to you like that okay so that is that these are the two important points which segregate between public goods and private goods okay so what are public goods is my mention kia is lii bol rahe hon a very very important economist called mister paul similson similson is my name naam nahi likh hai tamari module me diya wa hai mani go in se pada okay paul similson similson was the first person jis na public goods ke baare mein kuch baat kahi public goods samajna dhyan se public goods can also be called as collective goods collective consumption goods or social goods also we can call that okay so kya hoota hai public goods public goods ka subse important definition ya toh dono point ke baare mein tum bol ke chhodna aur agar tumko nahi yaad aya suppose toh ase bol sakti ho that when when the quality and the quantity of consumption of a particular goods and service okay does not change because of my consumption it will be called as public goods matlab koi public park hai yaa koi road hai yaa koi highway hai chai koi bridge hai yaa phir koi public suppose kiroki kahi peh may bhi kai kind of my kovid ka barber di maag mayar because recent hai okay koi kovid ke agar samjho ki injections lag raha hai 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 toh sarakar free mail lagwa rihie kisi gao mein toh koi thori sarakar bol sakti kisko light ni isko mat lagao isko lagao aso ni kar sakti na that way so in ke lagaan matlab basically eak bridge pay yes street light ke niche street light private nahin ho ta sarakar laga tiya the street light ke niche agar mein chalti hoon toh muha jitni light mili okay toh meri us cheat ko consume karne ki wajah se jho agla jo hooga banda jho jayega us street se uske lihe na toh quality effect hooghi na quantity effect hooghi usko public public good ya social goods boolenghe i think two point milgaya me kya bolna cha rihou ik point hoota hai bhoat important padhai me you know learning me knowledge me usko bolte intuitive you know what is intuitive intuitive ka matlab hoota hai ki kai sari baat hai hooti hai jho hum likke bata sakte hai hum bol nahin sakte hai okay that means tumko meri ishaare tumko meri feelings ho samajna padega mein kya bolna cha rihou that doesn't mean I am not a good orator I am a good orator okay I can speak well but then there are a few things which which you cannot express properly in words kuch baat hai aise hooti hai jho hum likh sakte hai hum bol nahin sakte hai thoda tumko shahar lagaya I am saari bol rahi hai aur kuch baat hai aise hooti hai jho hum bol sakte hai hum likh nahin sakte hai or kuch baat hai hai jho hum na likh sakte hai na hum bol sakte hai tumko meri man ko meri aankho samajna padega aur kuch baat hai jho hum likh bhi sakte hai bol bhi sakte hai too many combinations actually okay come back come back it was a good break actually coming back now now in order to understand the behavior of the public goods properly I think that you should first try to see the features and the characteristics of the private goods guys see important exam mein aiega mein tumko bata dheti hoon ye exam mein aiega okay points agar theory likhne ko bolenge to points wali theory jahadha aane ke chances hoote hai here dhyaan rakhna aur is liye mein bhi etni mahinat karri ho ki meri eye contact tumse binawa rahna chahiyeh mein yeh nahi chaathe ki meri eye contact tumse binawa rahna chahiyeh mein yeh nahi chaathe ki meri niche dekhoon aur tumhara eye contact meri se break ho jaa tumhara attention kahi or chala jaih is liye I am trying to make sure that ki meri minimal niche ki taraf dekhoon last mapping karathi hoon ek alag baat okay so sabse pahli cheese private ah kya hoota hai private goods ten points on her ne diya hai saat aart tumh meena dekhe hai bol dhonghi tumko uske baad ek toh dhekhenne ke shayi zharat padegi toh tummeri saati yaad karlo achcha raha ega aur me tohko 5 point toh me tohko yaad karake yehaan se aaghe leke jama chinda mat karla paper mein aya chhoote ga na hai okay point number one public private goods are those goods okay which yield utility to people okay they yield utility to people matlab wo jo goods hoote hai wo insaan ki zarurat hoote hai usse loogon ko ah matab mujhe chahiyeh okay but because the availability of those goods is scarce in nature you need to pay money in order to own them in order to purchase them matlab tumko paise deke woh chij kharidna hai padegi tumko apple ki zarurat hai wo tumhari utility ki chiz hai agar tumko chahiyeh toh unlimited available like apple agar unlimited available hoota toh hundred rupees per kg or two hundred rupees per kg thodi na bikta free mein bikta right toh basically tumko paise deke usko kharidna padega okay that is private good number two the another feature is that you can have property rights matlab agar maine paise diyeh toh apple mera ho gaya okay is wo apple which which where I paid money and I have the ownership on that you are not allowed to consume that means in case of private goods there is something called property rights and you can you can disallow someone from consuming that point number two bola kya bola menei number one bola public goods private goods are those goods which yield utility to people thoda words tumko iska dekhna padega mainei toh ek baar reed maa raha hai tumko jyadha maarna padega they are of some utility to people and in order to in order to get them you have to pay money and acquire the ownership okay point number one point number two in terms of both quantity or quality will be reduced for you मतलब मैं और तुम उस चीज के कंजम्शन के लिए रिवल्स है समझाग मैं क्या बोल रही हो अगर कोई fruits seller है अगर वो 100 apples लेके बैठा है in order to sell and if I buy one apple then the availability of the apples for you would not be 100 it would be 99 and similarly the more he keeps selling the availability for the next user would be less and less so it is rivalrous in nature मतलब मेरे consumption करने से वो चीज या तो quality में या quantity में कम हो जाती है उसको बोलेंगे private goods उसके बाद क्या बोलेंगे feasibility of exclusion मतलब क्या होब इसका कि अगर मैं चाहूँ अगर मेरी कोई shop है और in and if I sell something then I can disallow you to enter into my shop for many reasons for that matter तुम बोलो कि मैं पैसा नहीं दोंगा तो मैं तुम को निकाल सकती हो मतलब मैं तुम मेरे को फोर्स नहीं कर सकते वो चीज लेने के लिए there is a feasibility of exclusion ध्यान दिना मैं क्या क्या बोल रहे हूं फिर उसके बाद एक point आ रहा है indivisibility divisibility basically it is a divisible guys okay divisible divisible का मतलब क्या होता है कि अगर for example आगे आएगा point मैंने वीच पहीं बोल दिया so divisible भी है और parcel भी किया जा सकता है मतलब क्या हो गया कि भाई कोई एक चीज है सब्सक्राइब सुनना ध्यान से तो मैंने किसी चीज के मालो quantity जो होती है मैंने demand करी 2 तुमने demand की 3 तो basically मैं जब 2 demand करती हूं जब मैंने 2 की quantity demand करती हूं for some price और तुम 3 demand करती है कुछ दूसरी price पे तो basically यह हमारी individual demand कर्व हुई मतलब मेरी एक demand कर्व हुई जहां पर मैं यह बोल गया कि मुझे 2 units चाहिए 10 रुपए के भाव पे तुम बोल गया कि मैं 3 unit लेने को तयार हूं 9 रुपए के भाव पे तो basically यह हो गया कि हम दोनों का हम दोनों का जो demand कर्व है individual demand कर्व है उसको add करके उसको add करके यानि कि मेरे 2 unit अलग और तुम्हारे 3 unit अलग मतलब वो divisible है गाए समझ में आ रहा है क्या तो मेरे 2 unit मेरे को मिल जाएंगे तुम्हारे 3 unit तुमको मिल जाएंगे मेरे 2 unit पे मेरा ownership है Q1 Q2 सब add करोगे तो market का demand कर्व तुमको मिल जाएगा ये भी एक बहुत बड़ी खासियत है private goods की जो public goods पे नहीं होगी आगे आएगा अभी public goods के बारे में बात नहीं कर रहे है अपन उके उसके बाद कि जब भी कोई चाहे whenever somebody wants all the private goods and services are capable of being being rejected if there is a change in the need or preference or budget मतलब if we want we can just reject some private good which is not possible in the public good it is just not possible तो अप देखो points बोलता है मेरे को किते बोले मैं नहीं पता नहीं मुझे आद नहीं 10 हैं सारे एक और बात सेथ पोइंट इस में लिखा हुआ है कि हर एक incremental private good की unit बनाने के लिए हमें incremental खर्चा करना पड़ता है समझ में आ रहा है अगर ये एक mobile है suppose करो तो इस इस mobile का एक और पीस बनाने के लिए ओके incremental resources लगेंगे लेकिन अगर कोई पार्क है या कोई national defense है तो एक आगमी को बचाने के लिए इतना खर्चा लगता है दो आपनी को बचाने के लिए उतना ही खर्चा लगेगा ऐसे सारे points है लेकिन मैं क्या बोलती हूँ पांस तुम याद कर दो कर लो अच्छा रहेगा number one याद कर लो तुम सबसे वो keywords if you remember it will be easy for you to write in the paper number one ownership rights or property rights number two rivalrous nature number three feasibility of exclusion okay number four क्या याद करोगे you can say that it can be rejected for that matter it can be parceled or maybe so many points for that matter okay private goods refer to those goods that yield utility to people since they are scarce anyone who wants to consume they must purchase them okay देखो यह पर यह मैं तुमको अटरलाइन कर मैं हासी इस लिए क्योंकि बताऊँगी तुमको बाद में मैं जब तुम्हारे एज की तब आई स्टुड़िद मास्टर्स मैं भी मैंने काफी पढ़ाई चीजे बटे इक्जाटली पूरी तरह से याद उसको ही रहे गा मैं ब्रॉड वियू दे सकती हूं पॉइंट पॉइंट याद नहीं करा सकती इसलिए मुझे हसी आए कि सी और यह थेकन सम एफ़र्ट वेरिन इक्स्प्लें इसलिए गाई सो प्रॉपर्टी राइट्स ओके देन राइवल्रस इन नेचर यह बात हो गई एक और इक और इपर इपरेंपस्ट में भूली देर वोड फी राइडर प्रॉब्लम मतलब तुम फ्री में उसको यूज नहीं कर सकते okay you will have to pay if you want to have it so this is also very important point free rider problem nahi hota hai private goods me then they're writing private goods can be parceled out among different individuals and therefore it is possible to refer to total consumption as a sum of each individual's consumption therefore the market demand curve for a private good is obtained by horizontal summation of the individual demand curves but look samjho ki aise right to kind of demand curve as a sumjo ki se bolta hai ki tu mbola ki itna hai okey pira hai mai kuch bada karun tabhi tumko mai bata paongi suppose kato yaha pe karti ho right to yeh aise hai to tum bolte ho ki bhai mahi itna mahi leunga itna price me itna leunga itna price me yeh alag-alag hai okey so basically this is q1 quantity this is q2 quantity right to agar yeh wala jo part e yeh wala jo part e yeh ek admi ka hai yeh eee etna le lega 202 प्रूट यह नहीं oni यहुआ प्लाइम होया इतना प्लाइन आंदर में नहीं उनली गाइज स्मॉझ कर दिकते डियुकन T जो याद करना हो तो याद करो, बाकि गर बहुत अच्छी पढ़ाई करोगे, तो सारे ही याद करना, तो five points which I will help you to mug up at this point of time, number one, ownership rights, number two, rivalrous in nature, number three, exclusion is possible, then there is no free rider problem and then they can be parceled, they are divisible that way, okay, all private goods and services can be rejected by the consumers if their needs or preferences or budgets change, you cannot reject a public good for that matter, करदो रिजएट कोई फरक नहीं पड़ता उससे, additional resources or cost, यह मैंने बोला तुमको, that if you want, if you want to produce one private good, there is some incremental cost and that is what you recover from the counterparty, तुम अपने कस्टमर सी वही रिकवर करते हो, जो तुमने incremental cost बेर किया incremental unit को produce करने के लिए, वो तुम सामने वाले से recover कर सकते हो, but public good में ऐसा नहीं होगा, एक extra, अगर इंडिया के अंदर में population आज 100 करोड की है, अगर वो कलको 110 करोड हो जाती है, तो उस 10 करोड लोगों को बचाने के लिए incremental कोई खर्चा नहीं करा जाएगा, I hope you understand, मैं क्या बोना चाहरे हूं, कोई पार्क है, उस एक आदमी जादा गर जाएगा घूमने के लिए कुछ नया खर्चा नहीं करना पड़ेगा, वो कहने का मतलब है, since buyers can be excluded from enjoying the good if they are not willing and able to pay for it, consumers will get different amounts of goods and services based on their desires and ability and willingness to pay, therefore whenever there is inequality in income distribution in an economy, issues of fairness and justice tend to arise with respect to the private goods, तुमको सम्झा है क्या मतलब हो, this means that, कि सी, the disposable incomes, the disposable incomes of the people or the consumers within an economy are different, some people have very high disposable incomes, for some people have very low disposable incomes, so have you ever thought that why is the price of some luxury items so much, even if the cost is not that much actually, for example, if you think of Apple phone, the cost of manufacture is not that great actually, but the willingness and the desire of the people having higher disposable income to have it is so damn high that it is sold in the market much above its cost, the margin, the profits are very, very, very high, okay, that is only possible in a private good which is not possible in a public good, this is the meaning of this point, okay, and they say that normally, the market will efficiently allocate resources for the production of private goods, as you will have to, like, ध्यान करना पड़ेगा तुमें, जैसे मेने 10 point में से 5 मेने ध्यान की, 2-4 मेने पड़ेके तुमको सुनाया, बैसे तुमको भी 4-5 point में तुमको ध्यान करना पड़ेगा, so that you can write in the paper, so remember the most important five ones, rivalrous, then feasibility of exclusion, no free rider problem, then ownership rights, and then एक और था न वो, it is like divisible, that way, you know, it is divisible, then it can be rejected, then it will, it will, possibly, they say that if the market mechanism is perfect, it will, but I don't think this, this point I didn't like too much, the last one, I don't think this should be, अगर हमें लिखना ही अंसर, तो हम लास्ट वला पॉंट क्यों लिखेंगे, हम पांचे उपर से लिखेंगे, right, so I think, and additional cost is incurred, यह सारे पॉंट से में लिख सकते हूँ, now, coming, coming ahead, याद है न, characteristics of public goods, उसका ठीक opposites का हो जाएगा, like five, six, five, maybe like four, five, as the most, actually, you know, they have given ten, but four, five are the most important ones here, number one, again, the first point, again, they have repeated there, that, the utility of public good, the utility of the public good is high for the people, but you cannot purchase them and have independent ownership, मतलब तुम तुम को खरीट के खुद का नहीं बना सकते, that is, that is a very unique feature, मतलब तुम कोई पार्क है, तुम खरीट को अपना नहीं बना सकते, तुम अपल को अपना बना सकते, तुम खरीट के, so if you, you cannot, like, purchase for a money, and own it for that matter, that is one very important feature of a public good, number two, there is a non-rivalrous nature, if somebody passes through a street, so the quality and the quantity of the street light, which I got, same quantity and quality, the another person and the third and the hundred person will get, so there is no, that there is no possibility of rivalrous nature in case of the public goods, the usage of or consumption of that particular goods and service by one percent, does not reduce its availability for the sake of consumption of the another person, okay, so it is non-rivalrous in nature, number three, non-feasibility of exclusion, if I am consuming something, some public good, then I cannot disallow, I cannot, I cannot disallow somebody from consuming the same good, for example, national defence or a bridge or a road for that matter, I cannot do this, if I consume, I cannot say it, so the amount of that I have to say from the perspective of consumption, the amount of the other people's thing is, the amount of the another people's thing, okay, and the quality and quantity of which is not much less even though, it is no loss of it in the same way, so number one I have just said, that you cannot purchase it and make your own property by paying some money, Number 2, it is non-rivalrous in nature, there is a non-feasibility of exclusion, there is a indivisibility of the nature, in terms of nature of, you cannot divide it, the way you can divide a private good, you cannot divide this, I can purchase 2 units, you can purchase 3 units, somebody else can purchase some units, for example, you can see a pizza you can buy a pizza, there is a big large pizza, so you can have your own one piece, I can have my own piece, it is divisible, so it is a private good, you pay money, the amount of money you pay, the number of slices you will get, it is not the same in case of a public good, you cannot divide it among people by, for money actually, okay, again the same example, the health benefits, the public administration, the law, the defence, you cannot divide it, it is not possible to divide it in terms of pieces, okay, so these are the 3 important reasons, the, in order to provide, in order to provide, uh, service, this good or service to one additional person, we do not need to, uh, we do not need to incur additional cost on that, I hope you got the point, public goods yield utility to people and our products whose consumption is essentially collective in nature, no direct payment by the consumer is involved in case of the public goods, it is a very important point, public good is non-rival in consumption, it means that consumption of a public good by one individual does not reduce the quality or quantity available for all other individuals, public goods are non-excludable, consumers cannot be excluded from consumption benefits if the good is provided, one individual cannot deny other individuals consumption, agar mahi kisi bridge ko cross kar rahi hum, tum kisi ko yeh ni bol sakte ki yeh bridge mera hai, mahi kros karu nahi, koji or nahi karega, nahi, possible nahi hai, public goods are characterized by invisibility, uh, indivisibility, for example, you can buy chocolates or ice cream as separate units, but a lighthouse, a highway and airport defense, clean air cannot be consumed in separate units, it is not possible, in case of public goods, each individual may consume all the good that is total amount consumed is the same for each individual, I think you are getting the point, right, it is a collective good, it is a collective good, it is a collective good and you cannot make, you cannot buy and make your own, you cannot have a ownership on that, point number one, repeat, repeat kar rahi hum, it is like there is no non-feasibility of exclusion, then there is non-rivalrous nature, it is indivisible, okay, then the next point, once public good is provided additional resource cost of another person consuming the good is zero, it is a good example, right, a good example is lighthouse near a sea shore to guide the ships, lighthouse, see, you have seen, it is the sea, it is the lighthouse, it is the sea route, you use ships, it is the light for the light, right, so what are you saying, you know, it is not possible to own a public park, it is not possible to own the defence, it is not possible to own the highway, it is not possible, okay, the property rights of public goods with extensive indivisibility and non-exhaustive properties cannot be determined with satanity, therefore, the owners of such products cannot exercise sufficient control over their assets, a point actually baut jada important, you know, this point is very, very important, I tell you something, so now because of the, because of the indivisibility of the public good, you know, kind of because of non-exclusive nature of the public good, ưng, क्या होताय यह जहां से स्टोरी तुमारी Σ्चूरू हो रेक्शली कि क्यों कोई public public good का मार्केट नहीं होता है, яiniang मिस्सिंग मार्केट होता है, या स्तन गर्ड़त रेक्धर होती है, समझारी होत में क्या बहुरहा हैं हो तो वो वह ढो हुआ है और ंप सम्झोर तुमने एक गारणी मूनि गारणंगे तो अपिर पादे इस नियुक्त उंसको कर् implications पैसले तुम में आप देखे रहे है तो इतनल अपीसा देना पड़ेगाै को मैं जिसित इसमें इस मेढ जाफ दोLRänder एफ़ सोचоде और coupling है in all the goods and commodities which have got this kind of collective nature okay they are they do not they are not able to they are not they are able to though they are of high value to the society they are of high value like if you think of defense if you think of park a public park if you think of any such goods and service you will be able to imagine that it is so damn important it is much more important than a rolex watch or a armani suit possibly okay but then because market mechanism focuses on profits somebody will invest money into the production of some goods and service only if there if they are able to earn or if they are able to their marginal cost and is still able to earn some profits right but these kind of the supply or the manufacture of of these kind of goods and services would not allow them to charge money they will not be able to recover their cost and they will not be able to earn profits and that is why no private producer would be interested in providing the supply or the manufacture of such kind of goods and services if you make rolex watch then you can sell it at that price and you can buy the price on that price whatever money you charge will pay the price of it he will give the price of it because the desire to own it and the ownership can pass it I am sure you guys are getting it and because of these reasons there is a missing market for these kind of कोई ना, what do we say that word, you know, फिलेंथ्रोपी की वजज से कोई बिजनेस हाउस या इंडस्ट्री, इसे इंडिया में टाटास काफी ऐसा काम करते हैं, फिलेंथ्रोपी की वजज से कर सकते हैं, तो उसमादारा में क्या वरही हूं? मतलब वेलफेर पॉइंट अव्यू से कर सकते हैं, बट हम वेलफेर की बात नहीं कर, हम एकनॉमिक्स की बात कर रहे हैं, और एकनॉमिक्स का मतलब होता है, मार्केट मेकानिजम का हिस्सा बनना, मतलब एक पब्लिक पार्क को बनाना, एक public park should become an economic activity and economic goods and services, economic goods and service. So why there is no market for such kind of goods and services? Because, अगर शुखरीद लिया, समझो कि तुम मेर को पार्क बेच रहे हो और मैं पार्क खरीद लिया और मैं पार्क लगा दिया अपने घर के वहार में, अब मैं तो एंजोई कर रहे हूं बाके सब भी फ्री राइडर प्रॉब्लम हो गई सब देख रहे हैं तो मुझे वह ची नहीं करने तो ऐसा पॉसिबिल हो पाइगा कि बाके लोग ना देख पाए और क्या मैं दूसरों से पैसे ले सकते हूं नहीं तो मैं भी नहीं खरीदूँगी कि नहीं आ रहे हैं तो मैं तो पैसा देके खरीदी बाके लोग फ्री में देख रहे हैं तो मैं भी नहीं खरीदूँगी लेकिन पार्क चाहिए तो ना तो कोई बेचने को तयार है ना बनाने को तयार है ना कोई खरीदने को तयार है क्योंकि वो हो प्राइस मेकानिजम के अंदर तुम नहीं ला सकते उसको and that is why there is no market, there is no developed market for these kind of goods and services and hence government has to intervene because only government is capable of like developing all the goods and services which come under the category of public goods, social goods or collective goods guys, I think मने समझाया तो है पता है तुम कितना याद रहेगा, मन लिखा है वेलिबल for the well-being of the society, यां लिखा है there is again a very important topic coming up which is, मैं हम लोगो नि क्या क्या पड़ा public good में, public good क्या होता है features and characteristics of private goods you know, if you remember 5-7 from private goods, exactly opposite will be for public goods, so that was features and characteristics of public goods features and characteristics of private goods also, पहले वो पड़ा then public goods का पड़ा, और अब क्या पढ़ रहे classification of public good, guys, यह ना पुरा matrix दिया आवा, देखो तो कैसे matrix बनेगा पता है तुम्हें, rivalrous and excludable, यह, दोनो rivalrous, यह pure private good का combination हो गया, समझ में आया मैं क्या हो गया rivalrous भी है, और excludable भी है, यानि कि apple खरीदने को गई तो एक apple कम हो जाएगी, अगर मैंने खरीद देदा तो तुम्हारे लेक apple कम हो गई, और अगर चाहे तो बेचने वाला मना भी कर सकता है तो यह जो combination है तुम्हारा, rivalrous and excludable okay, this combination, basically A I mean to say is completely private good, then if you see this guy is kind of you know non-rivalrous, मैं D की बात कर रही हूं okay, non-rivalrous and non-excludable यह purely public good की बात हो गई, for example defense and all यह pure public good है, यह pure private good है, यह तो नो कहीं न कहीं बीच में लाई कर रहे है कौन से, B and C, rivalrous थो है, but non-excludable है, मतलब क्या हो गया for example, there is a supply of fish in the, in any like pond or river or something it is rivalrous, if there is too much of fishing in that, the quantity of fish available will definitely reduce that means, अगर मैं fishing करती हूं तो तो महारे लिए fishes कम हो जाएंगी लेकिन यह नहीं पॉसिबल है कि सरकार यह बोले कि अच्छा यह तो fishing कर सकता, यह नहीं कर सकता ऐसा पॉसिबल नहीं है, तो वो क्या हो गया, rivalrous but non-excludable common resources like fish stocks, forest resources and coal there is a limited supply and because of that it is rivalrous but because it is available in the nature, it is owned by the government and that is why it will be available to everybody now, एक combination यह C वला भी ध्यान करना पड़ेगा तुमको non-rivalrous but excludable, मतलब if you go to a movie hall if you go to a movie hall, you know, you going a movie hall does not reduce the quality of the movie hall or something मतलब तुम्हारे consumption के लिए, अब मालो के मैंने 3 to 6 का जो शो है वो देखा, अब तुम आने वाले हो 6 से 9 में तो ऐसा नहीं कि मेरे जाने के वज़े से movie hall खराब हो गया या कम हो गया या तो कॉलिटी में कुछ भी कुछ भी कुछ तो नहीं हुआ लेकिन हाँ, अगर कोई चाहे तो तुमको मना जरूर कर सकता है कि नहीं तुम एंटर नहीं कर सकते है तो नौन राइवलरस है बट एक्सक्लोड़ेबल है तो लाइक जितने भी कलब्स होते हैं चिने मास, प्राइवेट पार्ग, सटलाइट, तल्यविजन अल दा ओके फर जामपल उन्होंने लिखा था कि बेस्ट एग्जामपल होता है अ फर जामपल जैसे अगर नेटफिक्स सच्रिपशन लेलो अगर नेट फ्लिक्स में जो मूझन हैं जो भी तुमारी मूझन होती है, वो तुम्हारे देखने Blemik किई और के 4 को देखने में को C squeal tois इसमारा के भीकषा था जिंशन्न, Because of your consumption the consumption for somebody else does not reduce that you are already aware of right but if you do not pay the subscription fees per month to subscribe so this is the classification of public goods guys but I think that already this lecture is off two hours and I have been instructed strictly that I cannot take the lecture beyond two hours at one point of time because we are studying only theory, theory and theory okay so possibly the retention part of the students will be like going on a diminishing marginal utility economics and that is why we will strictly try to keep the lecture around two hours not less than two hours I would like but yeah not much beyond two hours because then it's theory I don't know how much you will be able to hold on my sincere request would be open your module please try to see and read just kind of random reading till here okay from here there are like many some topics are still pending in public goods and then we have like some some more portion pending which will quickly finish in the next lecture it should not take more than one and a half to two hours not more than that I don't think so okay thank you so much please enjoy studying and keep revising it's important I'm sure guys I'm just trying to add value more and more and we have to do sums also which are given towards the you know kind of behind the chapter actually or behind the unit I'm sorry okay thank you